नमस्कार मित्रों, हमारा आज का विषय है पादपों में पोषण। आपने सुना होगा कि सभी जीवों को भोजन की आवश्यकता होती है, पर क्या कभी आपने सोचा है कि पेड़, पौधे, वृक्ष जो हमारे आसपास होते हैं, उन्हें पोषण कैसे मिलता है? आज हम इसी के बारे में पढ़ेंगे। तो हमारी विषय सूची कुछ इस प्रकार है। सबसे पहले हम पादपों में पोषण विधि क्या होती है इसके बारे में जानेंगे, फिर हम प्रकाश संश्लेषण के बारे में जानेंगे, फिर हम पोषण की अन्य विधियाँ और अंत में हम मृत जीवी जीवों के बारे में जानेंगे। मनुष्य भोजन के लिए पेड़ पौधों और जानवरों पर निर्भर होता है। हम भोजन के तौर पे पेड़ पौधों को खाते हैं, जानवरों से मिलने वाले पदार्थों को पदार्थों का सेवन करते हैं। पर क्या कभी आपने सोचा है कि वृक्षों को भोजन कैसे मिलता होगा? केवल केवल वृक्ष ही ऐसे जीव हैं जो बिना किसी पर निर्भर हुए अपना भोजन स्वयं बना सकते हैं। वे जल, कार्बन डाइऑक्साइड एवं खनिज की सहायता से अपना भोजन बना सकते हैं। पोषण की दो प्रकार की विधियाँ होती हैं। पहली विधि का नाम है स्वपोषण। पोषण की वह विधि जिसमें जीव अपना भोजन स्वयं संश्लेषित करते हैं, वह स्वपोषण कहलाती है। ज्यादातर पादप स्वपोषी होते हैं। वहीं दूसरी ओर विधि दूसरी विधि का नाम विषम पोषण है। जो पादपों द्वारा संश्लेषित भोजन ग्रहण करते हैं उन्हें हम विषमपोषी कहते हैं। मुख्यतः सभी जीव जैसे जानवर विषमपोषी होते हैं। चलिए अब जानते हैं कि वृक्ष किस प्रकार अपना भोजन बनाते हैं। वृक्ष अपना भोजन बनाने के लिए वायु से कार्बन डाइऑक्साइड और जल का इस्तेमाल कर सूर्य के प्रकाश और क्लोरोफिल का इस्तेमाल कर कार्बोहाइड्रेट और ऑक्सीजन बनाते हैं। ऑक्सीजन को वे वापस वायु में छोड़ देते हैं और कार्बोहाइड्रेट उनका मुख्य भोजन होता है। क्योंकि वृक्ष को सूर्य का प्रकाश का इस्तेमाल कर अपना भोजन बनाना होता है, इसीलिए इस संश्लेषण को हम प्रकाश संश्लेषण भी कह सकते हैं।
वृक्ष की पत्तियों में का, वृक्ष की पत्तियों में क्लोरोफिल होता है और इसीलिए इनका रंग हरा होता है। प्रकाश संश्लेषण न होने की स्थिति में पादपों का अस्तित्व नहीं होगा और क्योंकि सभी जीव सभी जीवों का अस्तित्व प्रत्यक्ष अथवा परोक्ष रूप से पादपों द्वारा निर्मित भोजन पर निर्भर करता है, इसीलिए हम सब भी इस प्रकाश संश्लेषण पर अपने भोजन के लिए निर्भर हैं। प्रकाश संश्लेषण के दौरान पत्ती की क्लोरोफिल युक्त कोश, कोशिकाएँ सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल से कार्बोहाइड्रेट का संश्लेषण करती हैं। और वह वातावरण में ऑक्सीजन छोड़ती हैं। यह ऑक्सीजन हमारे सांस लेने के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो क्या आपने इस बारे में सोचा कि कार्बन डाइऑक्साइड किस प्रकार पत्तियों के अंदर आती होगी और ऑक्सीजन किस प्रकार पत्तियों से बाहर निकलता होगा? असल में यह सब रंध्रों द्वारा होता है। पत्ती की सतह पर उपस्थित सूक्ष्म रंध्रों द्वारा वायु में उपस्थित कार्बन डाइऑक्साइड प्रवेश करती है। यह रंध्र द्वार कोशिकाओं द्वारा घिरी होती है। कुछ पादपों में क्लोरोफिल नहीं होता तो वह अपना भोजन का निर्माण स्वयं नहीं कर पाते और इसीलिए वह अनेक पादपों पर अपने भोजन के लिए निर्भर होते हैं। परभोषी, जो पादप आरोहित होते हैं वे परभोषी कहलाते हैं, जैसे कि अमरबेल। परजीवी, वे जिस पर आरोहित होते हैं वे परजीवी कहलाते हैं। यह इन पादपों में क्लोरोफिल होता है। कीटभक्षी, कुछ पादप कीटभक्षी होते हैं क्योंकि वह कीटों का भक्षण करते हैं, जैसे कि घटपर्णी, जिसे पिचर पादप भी कहा जाता है। पत्ते का शीर्ष भाग घड़े का ढक्कन बनता है। घड़े के अंदर अनेक रोम होते हैं जो नीचे की ओर ढलके रहते हैं, अर्थात अधोमुखी होते हैं। जब कोई कीट घड़े में प्रवेश करता है तो वह उसके रोमों के बीच फंस जाता है। घड़े में उपस्थित पाचक रस द्वारा कीटों का पाचन हो जाता है और इस प्रकार वह कीटों का भक्षण कर लेता है। मृतजीवी, कुछ जीव मृत वस्तुओं की सतह पर कुछ पाचक रस का स्राव करते हैं, फिर इस विलयन का भोजन के रूप में सेवन कर लेते हैं। ऐसे जीव, ऐसे जीवों को मृतजीवी कहते हैं, जैसे कवक।
सारांश। तो हमने सीखा कि पोषण दो प्रकार के होते हैं, स्वपोषण व विषम पोषण। वृक्ष अपना भोजन कार्बन डाइऑक्साइड व पानी से सूर्य की ऊर्जा में बनाते हैं। पादपों में वायु रंध्रों के द्वारा आती है। कुछ पादप कीटभक्षी व मृतजीवी भी होते हैं। धन्यवाद।